नमस्कार, मैं हूं राहुल चौधरी और DNP INDIA में आपका स्वागत है। आपको बता दें कि सात राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की मतगणना अभी भी कहीं-कहीं जारी है और कहीं-कहीं जो नतीजे हैं वो घोषित हो चुके हैं। इन्हीं में से uttarakhand की manglaur विधानसभा सीट भी एक सीट है जो कि काफी चर्चाओं में थी, क्योंकि इस बार वहां पर BJP rld गठबंधन से प्रत्याशी एनडीए के जो करतार सिंह भड़ाना जी थे, उन्होंने ये चुनाव लड़ा। खुद jayant chaudhary जो राष्ट्रीय लोकदल के मुखिया हैं, वो वहां पर चुनाव प्रचार करने के लिए गए और मैं खुद वहां पर गया था। ये चुनाव जिस दिन jayant chaudhary वहां पर पहुंचे थे, उनकी रैली थी, तो लोगों में काफी जोश दिखाई दे रहा था और लोग ये कह रहे थे कि देखिए जी, इस बार क्योंकि rld के मुखिया हैं jayant chaudhary, वो यहाँ पर चुनाव प्रचार करने के लिए आ रहे हैं, तो काफी उम्मीदें हैं कि इस बार एक इतिहास बनेगा manglaur में, जो कभी नहीं हुआ। जब से उत्तर प्रदेश से uttarakhand अलग हुआ है तब से लेकर के अब तक manglaur में कभी भी BJP जीत नहीं पाई। इस बार ऐसा कहा जा रहा था कि BJP शायद वहां पर जीत जाएगी क्योंकि rld का समर्थन उसके साथ में है, लेकिन नतीजे ठीक इसके उलट आए हैं। हालांकि एक बहुत ही टफ मुकाबला देखने को मिला यहां पर, जो कांग्रेस के प्रत्याशी थे काजी मोहम्मद निजामुद्दीन और भारतीय जनता पार्टी के करतार सिंह भड़ाना के बीच मात्र 422 वोटों से यह चुनाव जीता है काजी मोहम्मद निजामुद्दीन ने, और तीसरे नंबर पर रहे जो कि बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार थे उबैदुर रहमान, जिनको कि मोंटी के नाम से भी जाना जाता है। तो मात्र 422 वोटों से यह चुनाव जीता है काजी मोहम्मद निजामुद्दीन ने, जो कि कांग्रेस के प्रत्याशी थे। करतार सिंह भड़ाना BJP के जो प्रत्याशी थे एनडीए के संयुक्त, वो इस चुनाव को जीतने में एक बार या एक बार क्या ये कहें तो फेल हो गए हैं। और अब जो वोटों का जो अंतराल है वो चरण वाइज कैसा रहा, एक बार मैं वो आपको बताना चाहता हूं। देखिए, पांच चरणों का जब तक मतगणना हुई थी तो तब तक ऐसा लग रहा था कि काफी बड़े अंतराल से आगे चल रहे थे जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं एनडीए के प्रत्याशी भड़ाना से। लेकिन जब छठे राउंड की, सातवें राउंड की, आठवें राउंड की काउंटिंग होनी शुरू हुई तो ये अंतराल जो है वो कम होना शुरू हो गया था और भड़ाना जी काफी एकदम से उन्होंने उछाल लगाया था, लेकिन आखिर के राउंड में जाकर के ये जो अंतराल है वो 422 वोटों का रह गया, जो कि कांग्रेस के प्रत्याशी जो हैं काजी मोहम्मद निजामुद्दीन उनके पक्ष में चला गया और BJP एक बार फिर वहां पर चुनाव हार गई। आपको बता दें, अब राउंड वाइज हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से ये मतगणना हुई और जो नतीजे रहे राउंड वाइज वो किस तरीके से रहे। जो पहला राउंड हुआ, पहले राउंड में जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं काजी मोहम्मद, उन्होंने चार हजार छह सौ तेरह वोट हासिल की। करतार सिंह भड़ाना को केवल चार सौ चौवन वोट मिले। उबैदुर रहमान बहुजन समाज पार्टी के जो प्रत्याशी थे उनको 4442 वोट मिले। जब ये मतगणना दूसरे राउंड में पहुंची तो वहां पर भी दूसरे राउंड में भी आपको बता दें कि जो काजी मोहम्मद निजामुद्दीन थे वो 4377 वोट उनको मिले, मात्र 936 वोट मिले करतार सिंह भड़ाना को और 2948 वोट मिले उबैदुर रहमान को। तीसरे राउंड पर जब काउंटिंग पहुंची तो वहां पर जो काजी मोहम्मद जी हैं कांग्रेस के प्रत्याशी, 3550 वोट उन्हें मिले और 2403 वोट मिले करतार सिंह भड़ाना को और उबैदुर रहमान जो बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी थे उनको मिले तीन हजार सत्तावन वोट। इसके बाद चौथे राउंड में यहां पर काजी मोहम्मद निजामुद्दीन को मिले चार हजार एक सौ छप्पन वोट, करतार सिंह भड़ाना को मिले अड़तीस सौ सैंतीस वोट, उबैदुर रहमान को मिले तेरह सौ इक्यावन वोट। पांचवें राउंड की अगर हम बात करें तो यहां पर काजी मोहम्मद निजामुद्दीन जो कांग्रेस के प्रत्याशी थे उनको चार हजार चार सौ चौवन वोट मिले, करतार सिंह भड़ाना को केवल अठारह सौ छप्पन वोट मिले, उबैदुर रहमान को उन्नीस सौ सड़सठ वोट मिले। छठे राउंड की अगर हम बात करें, देखिए पांचवें राउंड तक काफी पीछे चल रहे थे करतार सिंह भड़ाना, लेकिन जैसे ही जब छठे राउंड की काउंटिंग हुई तो इस काउंटिंग में एकदम से ही उछाल आया करतार सिंह भड़ाना के वोटों में। पांच हजार सात सौ तिरसठ वोट छठे राउंड में मिले भारतीय जनता पार्टी के जो उम्मीदवार थे करतार सिंह भड़ाना। उबैदुर रहमान जो बहुजन समाज पार्टी के उनको तेरह सौ इकतीस वोट मिले इस राउंड में और अट्ठाईस सौ पैंतीस वोट मिले काजी मोहम्मद निजामुद्दीन को। सातवें राउंड में यहां पर फिर से बहुत बड़ा उछाल आया भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी थे करतार सिंह भड़ाना, उनके खाते में अट्ठावन सौ एक वोट मिले सातवें राउंड में और जो कांग्रेस के प्रत्याशी थे काजी मोहम्मद उनको सोलह सौ पचास वोट मिले, एक हजार सत्तर वोट मिले उबैदुर रहमान को। सातवें राउंड की मैं बात कर रहा हूं। आठवें राउंड में फिर से यहां पर बाजी मारी करतार सिंह भड़ाना ने, दो हजार बयासी वोट मिले काजी मोहम्मद निजामुद्दीन को, चार हजार छह सौ दो वोट मिले करतार सिंह भड़ाना को, उबैदुर रहमान को नौ सौ इक्यावन वोट मिले। नौवें राउंड की अगर मैं बात करूं तो यहां पर जब नौवां राउंड जब खत्म हुआ तो लीड जो है वो सौ से भी कम वोटों की बची थी काजी मोहम्मद के पास में। इस राउंड में काजी मोहम्मद निजामुद्दीन को चौबीस सौ छप्पन वोट मिले, करतार सिंह भड़ाना को चौवालीस सौ अट्ठाईस वोट मिले, उबैदुर रहमान को पंद्रह सौ सैंतालीस वोट मिले। नौवें राउंड की बात मैं कर रहा हूं। अगर टोटल कर दिया जाए यहां पर तो नौवें राउंड तक तीस हजार अस्सी वोट मिल चुके थे। किसको? करतार सिंह भड़ाना जी को, और काजी मोहम्मद निजामुद्दीन को तीस हजार एक सौ तिहत्तर वोट मिले थे, यानी कि सौ से भी कम ये आंकड़ा रह गया था। उबैदुर रहमान जी को अट्ठारह हजार छह सौ चौंसठ वोट मिले थे नौवें राउंड तक। तो मामला एकदम कांटे का था, सबकी निगाहें थी आखिरी राउंड पर कि भैया अब जो ये दसवां राउंड है, जो आखिरी राउंड है, ये ही किस्मत का फैसला करेगा कि यहां पर, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी के जो प्रत्याशी थे वो काफी पीछे रह चुके थे और टक्कर चल रही थी करतार सिंह भड़ाना और काजी मोहम्मद निजामुद्दीन के बीच में। जब दसवां राउंड खुला तो उसमें पंद्रह सौ सैंतीस वोट मिल गए काजी मोहम्मद निजामुद्दीन को और ग्यारह सौ इक्यासी वोट मात्र मिले करतार सिंह भड़ाना को, आठ सौ अट्ठासी वोट मिले जो बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी थे उनको। कुल मिलाकर के जो वोट मिले वो इस प्रकार से मिले, इकतीस हजार सात सौ दस वोट मिले काजी मोहम्मद निजामुद्दीन को, इकतीस हजार दो सौ इकसठ वोट मिले करतार सिंह भड़ाना जी को, और जो उबैदुर रहमान बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी थे उनको उन्नीस हजार पांच सौ बावन वोट मिले। तो ये पूरा का पूरा समीकरण आपके सामने है। जिस तरीके से ये देखिए चुनाव खत्म हो गया, मतगणना भी खत्म हो गई और ये रिजल्ट भी हमने आपको बता दिए कि किस तरह के manglaur विधानसभा के जो रिजल्ट रहे। एक बार फिर से मैं ये कहूँगा कि ऐसी उम्मीदें लग रही थी, वहाँ के लोगों से मैंने बात की जब मैं वहाँ पर गया था तो लोगों ने ऐसा कहा था कि देखिए इस बार क्योंकि jayant chaudhary जो rld के मुखिया हैं उनका समर्थन मिला है भारतीय जनता पार्टी को, तो उम्मीदें हैं कि इस बार यहाँ से BJP पहली बार ये इस विधानसभा सीट पर जीत दर्ज कर लेगी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। एक कड़ा मुकाबला हुआ, कांटे की टक्कर हुई और BJP एक बार फिर से ये चुनाव हार गई। जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं वो यहां से इस चुनाव को जीतने में कामयाब हो गए। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। आप देखते रहें DNP INDIA। नमस्कार।